ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। संत Goswamy Tulsidas द्वारा रचित Sri Ram Charit Manas के उत्तरकांड से संबंधित आज मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। अब तक प्रभु श्री रामचंद्र जी राजा बनने के बाद अयोध्या वासियों की क्या स्थिति है वर्णन किया है। अब सिर्फ अयोध्या वासी ही नहीं, अयोध्या में और रामराज्य में स्थित जंगलों में, वनों में भी क्या-क्या परिस्थितियां हैं, इसके बारे में तुलसीदास जी के शब्दों में पहले पद देखेंगे। फूलहिं फरहिं सदा तरु कानन, रहहिं एक संग गज पंचानन। खग मृग सहज बयरु बिसराई, सबन्हि परस्पर प्रीति बढ़ाई। कूजहिं खग मृग नाना बृंदा, अभय चरहि बन करहि अनंदा। सीतल सुरभि पवन वह मंदा, गुंजत अली लई चलि मकरंदा। लता बिटप माघे मधु चवही, मन भावतो धेनु पै स्रवही। ससि संपन्न सदा रह धरनी, त्रेता बैकृत जुग के करनी। प्रगति गिरिन्ह विविधि मन खानी, जगदात्मा भूप जग जानी। सरिता सकल बहहि बर बारी, शीतल अमल स्वाद सुखकारी। सागर निद निज मरजादा रहहीं, डारहि रत्न तटन ही नर लहहीं। सरसिज संकुल सकल तड़ागा, अति प्रसन्न दस दिशा विभागा। विदुमहि पूर्व मयूखन ही रवि तप जेते जेतने ही काज। मागे बारिद देही जल रामचंद्र के राज। अब रामचंद्र के राज्य में कैसे हैं, देखिए वनों में क्या स्थिति है। फूल ही फर ही सदा तरु कानन, रहा है एक संग गज पंचानन। खग मृग सहज बयर बिसराई, सबन ही परस्पर प्रीति बढ़ाई। वनों में वृक्ष सदा फूलते और फलते हैं। हाथी और सिंह मतलब वायर बोलकर एक साथ रहते हैं। पक्षी और पश-, पशु सभी ने स्वाभाविक वायर बुलाकर आपस में प्रेम बढ़ा लिया है।
कूजहि खग मृग नाना बृंदा, अभय चरहि बन करहि आनंदा। शीतल सुरभि पवन वह मंदा, गुंजत अली लई चली मकरंदा। पक्षी कैसे कूदते हैं? मीठी बोली बोलते हैं। भांति भांति के मतलब अलग अलग के पशुओं के समूह वन में निर्भय विचरत और आनंद करते हैं, मतलब कोई डर नहीं है। शीतल मंद सुगंधित पवन चलता रहता है। भौरे पुष्पों का रस लेकर चलते हुए गुंजार करते जाते हैं। लता बिटप मागे मधु चवही, मन भावतो धेनु पै स्रवही। शशि संपन्न सदा रह धरनी, त्रेता बै कृत जुग के करनी। बेलें और वृक्ष मांगने से ही मधु अर्थात मकरंद टपका देते हैं। गाय गायें मनचाहा दूध देती हैं। धरती सदा खेती से भरी रहती है। त्रेता में सतयुग की करनी हो गई है। प्रगति गिरिन है विविध मन खानी, जगदात्मा भूप जग जानी। सरिता सकल बाहि बर बारी, शीतल अमल स्वाद सुखकारी। समस्त जगत के आत्मा भगवान श्रीमन नारायण को जगत का राजा जानकर पर्वतों ने अनेक प्रकार की मणियों की खाने प्रकट कर दी हैं। अब खोजने की जरूरत ही नहीं है। सब नदियां श्रेष्ठ, शीतल, निर्मल और सुखप्रद स्वादिष्ट जल बहने लगी। सागर निज मरजादा रही, डारही रत्न तटन ही नर लही। सरसिज संकुल सकल तड़ागा, अति प्रसन्न दस दिशा विभागा। समुद्र अपनी मर्यादा में रहते हैं। वे लहरों के द्वारा किनारों पर रत्न डाल देते हैं जिन्हें मनुष्य पा जाते हैं। सब तालाब कमलों से परिपूर्ण है। दसों दिशाओं के विभाग अर्थात सभी प्रदेश अत्यंत प्रसन्न है। विदु महिपूर मयूखन ही रवि तप जेतने ही काज मागे बारिद देहि जल रामचंद्र के राज। देखिए प्रभु श्री रामचंद्र जी के राज्य में चंद्रमा अपनी अमृतमयी किरणों से पृथ्वी को पूर्ण कर देते हैं।
सूर्य उतना ही तपते हैं जितने की आवश्यकता होती है, अर्थात तीन सौ पैंसठ दिन, ऐसे आमतौर पर बोलते हैं कि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन की बात करते हैं, तो वहाँ एकदम क्लाइमेट कूल, मतलब जितना चाहिए उतना, ना ज़्यादा है ना कम है। और मेघ मांगने से ही जल देते हैं, मतलब जब चाहे तभी वर्षा है, मतलब समयानुकूल ही सब चल रहा है। इस पद का और एक बार मैं संक्षेप में अर्थ बताना चाहता हूँ। राम राज्य में वन के वृक्ष सदा फूलते फलते हैं। हाथी और सिंह अपने जो वैर भाव भूल कर एक साथ रहते हैं। पक्षियों और वन्य पशुओं ने भी स्वाभाविक वैर बुलाकर आपस में प्रेम बढ़ा लिया है। पक्षी कलरव करते हैं, भांति भांति के पशुओं के झुंड निडर होकर विचरते हैं और अत्यंत प्रसन्नता का अनुभव करते हैं। शीतल मंद सुगंधित हवा बहती रहती है और भौरे फूलों का पराग लेकर चलते हुए गुंजार करते जाते हैं। लताएं और वृक्ष मांगने से ही मधु टपका देते हैं। गाय मनचाहा दूध देती है और पृथ्वी सदा अन्न से भरी रहती है। त्रेता में सतयुग की सब बातें होने लगी है। समस्त जगत की आत्मा मतलब विश्व ही नारायण है और क्या है, सिर्फ वही नारायण यहाँ राज राजा बन गए। तो भगवान को विश्व का सम्राट जानकर पर्वतों ने अनेक प्रकार के रत्नों की खानें प्रकट कर दी। सब नदियाँ उत्तम, शीतल, निर्मल, सुखद और सुस्वादु जल बहाने लगी। सागर अपनी मर्यादा में रहते हैं, वे किनारों पर रत्न डाल देते हैं जिन्हें मनुष्य ले लिया करते हैं। सब तालाब कमलों से भरे हुए हैं। दसों दिशाओं के विभाग सभी प्रदेश अत्यंत प्रसन्न है। प्रभु श्री रामचंद्र जी के राज्य में चंद्रमा अपनी किरणों से पृथ्वी को भर देता है। जितनी आवश्यकता होती है सूर्य उतना ही तपता है और मेघ मांगने से मतलब आवश्यकता अनुसार ही जल बरसाते हैं। यही है राम राज्य। जय श्री राम।